हाय फोक्स, मैं हूं ऋषभ और इस वीडियो में हम सीखेंगे how to work on end to end data analytics project using Excel. तो आप स्क्रीन पे देख सकते हो ये हमारा फाइनल आउटपुट होगा जिसके ऊपर इस वीडियो में हम लोग काम करेंगे। अगर यहाँ पे मैं कोई भी वैल्यू सेलेक्ट करता हूँ, ये लेफ्ट साइड में आपको स्लाइसर दिख रहे हैं, तो ये dashboard मेरा चेंज होगा। तो एक तरह का ये ऑटोमेटेड dashboard है। जैसे मैं यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ आजियो, तो आप देख सकते हो सारे चार्ट्स मेरे चेंज हो रहे हैं। ठीक है, अगर मैं अमेजॉन सेलेक्ट करता हूँ तब भी ये सारी वैल्यूज़ चेंज हो रही हैं। तो इसी सेम रिपोर्ट की हेल्प से हम लोग एक बिजनेस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे इस वीडियो में। इस प्रोजेक्ट को सीखकर आप अपने रिज्यूमे में भी ऐड कर सकते हो कि कैसे आपने data cleaning किया, डेटा processing पे काम किया, data analysis किया, डेटा विजुअलाइजेशन पे काम किया, आपने रिपोर्ट्स बनाए और उसके बाद आपने एक इंसाइट्स भी क्लाइंट के साथ शेयर किया। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस प्रोजेक्ट के लिए जो डेटा हम लोग यूज़ करेंगे वो एक स्टोर का डेटा है जिसका नाम है वृंदा स्टोर, और ये डेटा मैं आपको इसका, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ से आप डायरेक्टली इसको डाउनलोड भी कर सकते हो। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इस प्रोजेक्ट का ऑब्जेक्टिव क्या है, जिसको हम लोग एक बिजनेस प्रॉब्लम भी बोल सकते हैं। प्रॉब्लम स्टेटमेंट काफ़ी सिंपल है। एक वृंदा स्टोर है जो कि ऑनलाइन सेल्स करते हैं काफ़ी सारे डिफरेंट चैनल्स के थ्रू, और उनका आस्क है कि हम उनके डेटा को एनालाइज करें और एक एनुअल रिपोर्ट बनाएं उनके लिए, जिसकी हेल्प से वो अपने एग्जिस्टिंग कस्टमर को समझ सकें और अपना जो बिजनेस है उसको नेक्स्ट ईयर मतलब 2023 में अच्छे से ग्रो कर सकें। तो अगेन ये जो फाइल है इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो वहाँ से आप डायरेक्टली इस डेटाबेस को डाउनलोड कर सकते हो। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कुछ सैंपल क्वेश्चंस जिसको हम लोग सॉल्व करेंगे जब इस डेटा को, जो सेल्स का डेटा उसको एनालाइज करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ आप प्रॉब्लम्स देख सकते हो, जैसे कि है compare the sales and orders using a single chart. उसके बाद बोला कौन से मंथ में सबसे ज़्यादा हाईएस्ट सेल्स हुआ और सबसे ज़्यादा ऑर्डर्स भी आए हैं। ठीक है, ये भी ईजी है। आ, उसके बाद किसने सामान ज़्यादा खरीदा है, मेन ने या वीमेन ने। ठीक है, मोस्टली तो वीमेन ही होगा क्योंकि ये शॉपिंग ज़्यादा करते हैं, बट ठीक है, देखते हैं इस डेटा को। ठीक है, और भी ऐसे काफ़ी सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं इस डेटा की हेल्प से, जो कि हम लोग चार्ट में भी काफ़ी कुछ समझ लेंगे। ठीक है, तो चलते हैं आप डेटा को एक बार डेटा को जल्दी से समझ लेते हैं। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हो जो डेटा हम लोग यूज़ करने वाले हैं वो एक Excel शीट में है। ठीक है, सबसे पहला तो कॉलम है जो है वो इंडेक्स है। ठीक है, नॉर्मल है, उसमें बस सीरियल नंबर टाइप की वैल्यूज़ हैं। नेक्स्ट आता है आपका ऑर्डर आईडी। तो एक काम करते हैं, पहले इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, अभी ठीक है। तो पहला स्टेप तो हो गया कि हम लोग डेटा को एक बार हाई लेवल देख लें कि क्या क्या डेटा पॉइंट्स है, क्या ये डेटा हमारे बिजनेस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता है कि नहीं। अब नेक्स्ट स्टेप आता है data cleaning का। तो data cleaning में हम लोग क्या करेंगे, एक एक कॉलम में जाके एक बार डेटा को क्रॉस चेक करेंगे कि वो सारा डेटा करेक्ट है कि नहीं। तो सबसे पहला तो इंडेक्स है, तो उससे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। नेक्स्ट चलते हैं ऑर्डर आईडी पे। तो ऑर्डर आईडी पे मैं फिल्टर लगा के चेक कर रहा हूँ, तो जहाँ तक मुझे समझ में आ रहा है कि ऑर्डर आईडी सारे के सारे न्यूमेरिक वैल्यूज़ हैं, पहला चीज़। और दूसरा चीज़, इसमें कोई डुप्लीकेट या नल नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो डुप्लीकेट तो सबसे लास्ट में हम लोग एक बार चेक कर लेंगे। नल वैल्यूज़ तो मुझे इसमें कोई दिख नहीं रही, मतलब कोई ब्लैंक नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग चेक करते हैं कस्टमर आईडी। तो कस्टमर आईडी को अगर हम लोग एक बार देखें तो कस्टमर आईडी में भी सारी न्यूमेरिक वैल्यूज़ हैं और इसमें भी कोई नल नहीं दिख रहा है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग जेंडर कॉलम को। तो जेंडर कॉलम में हाँ कुछ गड़बड़ है, जैसे कि यहाँ पे जो मैन है कहीं पे उसको एम दिया हुआ है, कहीं पे मैन लिखा है और कहीं पे विमेन और डब्ल्यू लिखा हुआ है, तो ये कंसिस्टेंट नहीं है डेटा। तो इस केस में हम लोग क्या करेंगे, तो इसको हम लोग काफ़ी डिफरेंट तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। जो सबसे ईजी तरीका मुझे लगता है वो है कि जो कैपिटल एम है इसको मैं सिर्फ सेलेक्ट करूँ। तो अभी फिल्टर लगाया मैंने सिर्फ कैपिटल एम पे, इन सभी डेटा को मैंने सेलेक्ट किया, कंट्रोल एफ किया और रिप्लेस में मैं क्या करूँगा, एम को रिप्लेस कर दूंगा मैन से, ठीक है, रिप्लेस ऑल करो तो जितने भी वैल्यूज़ थी वो सारी की सारी रिप्लेस हो गई, ठीक है। अब बचता है डब्लू का, तो उसको सेम जैसे अभी हम लोगों ने एम के लिए किया, सेम सारा डब्लू मैं सेलेक्ट करूँगा, कंट्रोल एफ विमेन, ठीक है, रिप्लेस ऑल। स्पेलिंग का ध्यान रखना, ठीक है, ऐसा ना हो वुमेन हो और आप उसको वीमेन कर दो, ठीक है, तो उस चीज़ का ध्यान रखना, स्पेलिंग सही है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग कॉलम जो है हमारा एज है। आ, तो एज में अगर आप देखोगे तो सारा न्यूमेरिक वैल्यूज़ है। आ, उसके बाद आता है डेट। डेट में भी सारी वैल्यूज़ हैं क्योंकि ये डेट फॉर्मेट में ऑलरेडी सॉर्टेड है। यहाँ पे आप देख सकते हो कोई भी मेरे पास ऐसा आउटलायर या कोई ऐसा डेट नहीं है जो कि ये सिस्टम समझ ना पा रहा हो। तो मेरे ख्याल से जनवरी से लेकर दिसंबर तक का पूरा एक साल का डेटा है इसमें, ठीक है। नेक्स्ट आता है स्टेटस, ठीक है, तो ये यार कॉलम भी सही हो गया। इसके बाद इसमें चैनल है, तो चैनल में आपके पास कुछ चैनल्स दिए हुए हैं और जो चैनल डिफाइन नहीं उनको अदर्स में डाल दिया, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं लग रहा। एसक्यू, तो एसक्यू में हम लोग कुछ कर नहीं सकते, बस इसमें एक चीज़ चेक कर लेना कि अगर कोई नल वैल्यू ना हो, ठीक है, क्योंकि वो डेटा को ट्रैक करने में दिक्कत हो जाएगा, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, हाँ नल वैल्यूज़ नहीं है। कैटेगरी देख लेते हैं, कैटेगरी में भी सब कुछ ठीक है, ठीक है, इसमें भी कोई डुप्लीकेट या वैसा कुछ दिक्कत नहीं लग रहा है ना, कैटेगरी में भी सब कुछ ठीक है, तो इसमें भी कोई मिसपेल्ट या वैसा नहीं लग रहा, तो ठीक है। लास्ट उसके बाद नेक्स्ट आता है आपका साइज़, तो साइज़ भी आई होप हाँ ठीक है, इसमें भी ऐसा कोई रिपीट नहीं हो रहा है, ठीक है। उसके बाद क्वांटिटी है, ठीक है, तो क्वांटिटी में गड़बड़ है, तो ये जो वन और टू है ना इसको हम लोग को हटाना होगा। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, इस बार मैं पूरे कॉलम को सेलेक्ट कर रहा हूँ, कर रहा हूँ कंट्रोल एफ, और ये जो भाई साहब ने वन लिखा है ना इसको मैं चाहता हूँ कि आप न्यूमेरिक में कर दो, रिप्लेस ऑल, ठीक है, तो ये सारे वन हट गए। सेम मैं चाहता हूँ टू के साथ, इसको आप चेंज कर दो टू से, रिप्लेस ऑल, ठीक है। हाँ आई होप इतने ही दो ही थे, ठीक है, तो ये भी न्यूमेरिक डेटा हो गया पूरा का पूरा, तो ये भी चिल है। करेंसी से अपने को कोई मतलब नहीं है क्योंकि सारा का सारा डेटा इंडिया लेवल का ही है, ठीक है, तो ये आई एन आर दिया हुआ है, चाहो तो इस कॉलम को आप उड़ा भी सकते हो, बट मैं रख दे रहा हूँ अभी के लिए, ठीक है। तो अगर आपको लगे कि डेटा ज़्यादा हो रहा है तो इसको आप उड़ा भी सकते हो। नेक्स्ट आता है अमाउंट। अमाउंट सारा न्यूमेरिक वैल्यूज़ होना चाहिए और कोई नल नहीं होना चाहिए, ठीक है, तो ठीक है, इसमें भी कोई नल नहीं है, सारा न्यूमेरिक वैल्यूज़ है। नेक्स्ट आता है सिटी का नेम। तो सिटी के नेम में यार मिसपेल तो हम लोग चेक नहीं कर सकते, बट हाई लेवल आप देख सकते हो इसमें कोई नल वैल्यूज़ ना हो, ठीक है, तो नल तो नहीं दिख रहा मुझे।
शिप स्टेट है, स्टेट में भी ठीक है, उत्तर प्रदेश है, उत्तराखंड है, ठीक है, ये भी ठीक है। जिप कोड है तो जिप कोड में कुछ कर नहीं सकते यार, इसमें तो सब न्यूमेरिक वैल्यूज़ होना चाहिए पहला चीज़, और लास्ट में कोई नल नहीं होना चाहिए, वो भी ठीक है। कंट्री इंडिया है तो उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, और यहाँ पे ट्रू फॉल्स है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोगों का डेटा क्लीनिंग पार्ट कंप्लीट होता है। तो अगर आप वीडियो में यहाँ तक आ गए तो please like this video and subscribe to the channel. Next step आता है डेटा processing का। तो डेटा processing का मतलब होता है कि इसमें हम लोग कुछ कैलकुलेशन करना चाहें या किसी डेटा को आप प्रोसेस करना चाहते हो जो कि आपके analysis में आपको हेल्प करेगा। तो जैसे कि जैसे कि मुझे याद है कि एक जेंडर और एज के बीच में एक रिलेशनशिप था, एक क्वेश्चन में पूछा गया था, है ना। तो मैं क्या कर सकता हूँ, एज अगर मैं इसके बीच में आपको रिलेशनशिप दिखाने गया तब तो पागल हो जाएंगे यार, क्योंकि जैसे क्या करेगा वो 18 के लिए देखेगा मैन कौन है वीमेन कौन है, ठीक है। ऐसे 19 के लिए देखेगा मैन कौन है वीमेन कौन है, 20 के लिए। तो ऐसे तो मतलब हम लोग डेटा को एनालाइज कैसे कर पाएंगे। तो एक काम करेंगे हम लोग इसको एक एज बकेट में डाल देंगे। बट अभी बेसिकली मैं तीन ग्रुप बना दे रहा हूँ, तो मैं इसको बोल दे रहा हूँ एज ग्रुप, एक नया कॉलम बना रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं डायरेक्टली फार्मूला पेस्ट कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पे डबल क्लिक और कंट्रोल वी, हाँ, तो ये फार्मूला मैंने पहले ही लिखा था। तो यहाँ पे सिंपल फार्मूला है, इफ़ कंडीशन है, हाँ, मतलब ऐसा कोई बहुत बड़ा भौकाल नहीं है। तो फार्मूला क्या लिखा है एक बार मैं समझा देता हूँ आपको। तो फार्मूला लिखने से पहले हम लोग को कंडीशन तैयार करना होता है। तो कंडीशन जो इस फार्मूले में मैं यूज़ कर रहा हूँ वो ये है कि जो ये जो कॉलम है और इसमें जो मेरा एज है अगर वो 50 या 50 से ज़्यादा होता है तो जो कैटेगरी मैं डिफाइन कर रहा हूँ वो सीनियर जाएगा, ठीक है। अगर मेरा जो कॉलम एज है अगर वो लेस देन या इक्वल्स टू 30 होता है तो अडल्ट, अगर ऐसा नहीं है तो फिर वो टीनेजर, मतलब 30 से नीचे जो भी होंगे वो सब टीनेजर, 29 से लेके 18 तक आई थिंक मिनिमम एज है ना, तो वो सब टीनेजर में चले जाएंगे। आ, मुझे पता है कि ये टीनेजर नहीं है, बट इस, इसके लिए मैं इसको टीनेजर ग्रुप दे दे रहा हूँ, ठीक है। हाँ, एक और चीज़ का ध्यान रखना, ये जो टी टू है ना, ये आपको बताना होगा कि कौन से सेल में आप फॉर्मूला लगाना चाहते हो। तो मैं लगाना चाहता हूँ ई कॉलम में, और जो सेल नंबर होगा ई टू होगा, ठीक है, 44 वाला जो है। तो ये टी की जगह मैं लिखूँगा ई, ठीक है, और यहाँ पे भी ई, और फिर एंटर। तो आप देख सकते हो हमारे फॉर्मूले के हिसाब से जो, जो लोग 30 से और 50 के बीच में है ना, उनको अडल्ट बोलना है। तो ये 30 और 50 के बीच में आता है 44, तो अडल्ट है, जो कि सही है। उसके बाद आपको सिंपली डबल क्लिक कर देना है, तो बाकी सारी वैल्यूज़ भी फिल हो गई। अब आप देखो ये 29 है, तो जो हमारा फॉर्मूला है इसमें 30 या 30 के इक्वल होगा तो वो अडल्ट होगा, और जैसे ही 30 से कम होगा तो टीनेजर होगा, जो कि सही है। सीनियर 50 से ऊपर 67, तो ये भी सही है, ठीक है। तो हमारा फॉर्मूला सही काम कर रहा है। अब मैं काम करता हूँ, ये फॉर्मूला यहाँ पे लगा रहने दूंगा तो सिस्टम मेरा स्लो हो जाएगा, तो इसके लिए मैं यहाँ पे क्या कर दे रहा हूँ, उसको पेस्ट एज वैल्यू कर दे रहा हूँ, ठीक है। वो आपके ऊपर है, आप चाहो तो फॉर्मूला रख सकते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता उससे। नेक्स्ट कॉलम है डेट, है ना। तो डेट से मुझे याद आया कि हमारे पास एक सैंपल क्वेश्चन था जिसमें उन लोगों ने मंथ लेवल पे कुछ क्वेश्चन पूछा था, मेरे ख्याल से हाईएस्ट सेल्स का पूछा था, है ना। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, इसमें से डेट में से मंथ को एक अलग कॉलम में मैं लिख लूँगा, ठीक है। तो अगेन यहाँ पे मैं जा रहा हूँ राइट क्लिक और इंसर्ट, और अभी डेट है, डेट के अलावा मुझे चाहिए मंथ। तो मंथ एक्सट्रैक्ट करने का एक सिंपल सा फॉर्मूला होता है और उस फॉर्मूले को हम लोग लिखते हैं। आ, सबसे पहले मैं लिखूंगा इक्वल्स टू टेक्स्ट, ठीक है। ये टेक्स्ट आपको हेल्प करेगा मंथ एक्सट्रैक्ट करने में। उसके बाद जैसे इसने सबसे पहले पूछा मुझसे कि कौन सी वैल्यूज एक्सट्रैक्ट करना है, तो उसके जो राइट लेफ्ट कॉलम में है वो ले लिया मैंने। उसके बाद आपको कौन सी किस किस तरह की वैल्यू चाहिए, फॉर्मेट टेक्स्ट पूछ रहा है। इसका मतलब जो आप मंथ चाहते हो वो टेक्स्ट उसका फॉर्मेट क्या हो, ठीक है। तो यहाँ पे काफ़ी सारी स्टैंडर्ड वैल्यूज़ होती हैं। तो सबसे पहले आपको कोटेड कॉमर्स के अंदर लिखना है। तो अगर मैं तीन बार एम लिखता हूँ तो आप आउटपुट में देखो ये डी ई सी दे रहा है, ठीक है। अगर मैं चार बार एम लिखूंगा ना तो ये पूरा दिसंबर लिखेगा। तो अब आपके ऊपर है कि आपको डी ई सी चाहिए या पूरा पूरा दिसंबर चाहिए। आ, तो मेरे हिसाब से शॉर्ट ठीक रहेगा, तो मैं इसको डी ई सी पे छोड़ दे रहा हूँ, तीन एम लगा रहा हूँ, ठीक है। आ, उसके बाद कुछ नहीं, आपको डबल क्लिक करना है और उसको पेस्ट एज वैल्यू। अगेन मैं फॉर्मूला हटा दे रहा हूँ। तो ये हो गया हमारा अगेन कैलकुलेशन वाला कॉलम। तो मैं क्या कर रहा हूँ इसको यहाँ पे मैं इसको येलो कलर से हाईलाइट कर दे रहा हूँ ताकि आपको पता रहे कि इन दोनों कॉलम्स को मैंने कैलकुलेशन से किया है। उसके बाद आपका स्टेटस हो गया, कैटेगरी हो गया, साइज़ हो गया, क्वांटिटी है, करेंसी, अमाउंट, ठीक है। इसके बाद ऐसा कुछ है नहीं जिसमें मुझे कुछ कैलकुलेशन करना पड़े। तो अब चलते हैं फाइनली हम लोग अपने डेटा एनालिसिस प्रोसेस पे, जिसके लिए हम लोग को सबसे पहले एक पिवट टेबल बनाना होगा। तो उसके लिए क्या करूँगा, मैं जाऊँगा इंसर्ट में और इंसर्ट में पिवट टेबल, ठीक है, इसको बोलूँगा ओके। तो जैसे आप पिवट टेबल पे क्लिक करते हो एक नया शीट ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो शीट टू है और यहाँ पे राइट साइड में आपके पास वैल्यूज़ हैं जिनकी हेल्प से आप पिवट टेबल बना सकते हो, ठीक है। तो जैसे मुझे सबसे पहला जो मेरा क्वेश्चन था, सैंपल क्वेश्चन, वो था कि सेल्स और ऑर्डर्स को एक ही चार्ट के अंदर दिखाना है, काफ़ी सिंपल है। तो सबसे पहले मैं देखूंगा सेल्स क्या है। सेल्स का मतलब मेरा अमाउंट, ठीक है। तो ये अमाउंट है, अमाउंट को उठा के मैं डाल दूंगा वैल्यूज़ में, ठीक है। और उसके बाद चाहिए ऑर्डर, तो ऑर्डर आईडी है, ऑर्डर आईडी को उठा के डाल दूंगा वैल्यूज़ में। तो अब एक चीज़ का ध्यान रखना, जो अमाउंट है उसका मुझे सम चाहिए और ऑर्डर का काउंट चाहिए, ठीक है। कितने ऑर्डर है वो सिर्फ काउंट चाहिए उसका मुझे। अब इस वैल्यू मुझे ये जो सारी दोनों वैल्यूज़ हैं ये किसके अपोजिट चाहिए, तो मुझे चाहिए ये मंथ के बेसिस पे। तो अगर यहाँ से उठा के मैं मंथ डाल देता हूँ तो आप देखो ये सिंपली आ गया, ठीक है। जनवरी में इतना अमाउंट का सेल्स हुआ, इतने ऑर्डर्स गए, फेब में इतना हुआ, इतने ऑर्डर्स, ऐसे करके मेरे पास पूरा डेटा आ गया। मैं इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ, ठीक है। अब चार्ट बनाने से पहले इसको थोड़ा मैं फॉर्मेट कर लेता हूँ। तो मैं जाऊँगा डिज़ाइन में, सबसे ऊपर देखो आपको डिज़ाइन मिल जाएगा और यहाँ पे आपको ग्रैंड टोटल होगा। तो मैं चाहता हूँ कि ऑफ कर दो उसको, ठीक है, ताकि मुझे सिर्फ जैन से लेकर दिसंबर तक का डेटा मिले, टोटल वोटल अभी काम करनी है मेरे। उसके बाद मैं क्या करूँगा, इस पूरे डेटा को सेलेक्ट करूँगा और जाऊँगा पिवट टेबल एनालिसिस में। यहाँ पे आपको राइट साइड में ये टूल्स ग्रुप है, इसमें आपको पिवट चार्ट मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक करिए और यहाँ पे आपको डिफरेंट टाइप्स के चार्ट दिखा देगा, ठीक है। बट मुझे चाहिए कॉम्बो, तो मैं कॉम्बो में आऊँगा और इसके लिए क्या यूज़ करूँगा मैं, लाइन चार्ट, ठीक है, काउंट के लिए। अगर इसमें सेम मैं लाइन चार्ट यूज़ करूँगा तो आप यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे आप ऑरेंज कलर की एक लाइन दिख रही होगी, यहाँ पे देखो ऑरेंज कलर यूज़ किया तो वो आपको इतना नीचे इसलिए दिख रही है क्योंकि ये जो वैल्यूज़ है आपका ये मिलियंस में वैल्यूज़ है जो अमाउंट है, और ये थाउजेंड्स में है, है ना। तो दोनों का कोई मतलब एक स्केल पे दोनों, ओबियस सी बात है कि जो थाउजेंड है वो मिलियन के सामने नेग्लिजिबल हो जाएगा, है ना। तो इसलिए वो आपको यहाँ पे दिख नहीं रहा। तो उसके लिए क्या करूँगा, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है सेकेंडरी एक्सेस का, काउंट के लिए, मैं इसको क्लिक करूँगा। अब आप देखो यहाँ पे प्रॉपरली काउंट दिख रहा है, ठीक है। इसको कर दूंगा ओके। तो ये आ गया मेरे पास चार्ट। अब आपको ये जो वैल्यूज़ दिख रही है ना, जैसे आपको ये सब वैल्यूज़ नहीं चाहिए तो आप यहाँ पे राइट क्लिक करो और लिखा हाइड ऑल फील्ड बटन्स। अब मस्त सुंदर चार्ट दिख रहा है। आ, इसके अलावा मुझे चाहिए इसमें चार्ट का टाइटल, तो आप ये क्लिक कर दो, ठीक है। बाकी तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है। लेजेंड्स को उठा के मैं ऊपर ले आ रहा हूँ। चार्ट के टाइटल को भी थोड़ा सा साइड कर दो भाई। तो ये आ गया लेजेंड्स के टाइटल, और इस चार्ट को मैं थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ अपनी सुविधा अनुसार, ठीक है। तो ये बन गया मेरा पहला चार्ट। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ orders, sorry orders versus sales. तो यहाँ पे मैंने चार्ट का नाम दे दिया ऑर्डर्स वर्सेस सेल्स, ठीक है। ये जो पीछे ग्रिड लाइन दिख रही है ना, ये मुझे अच्छा नहीं लग रहा, तो अगर आप चाहो तो रख सकते हो, चाहो तो हटा सकते हो। मुझे थोड़ा सा मतलब हाइजेनिक नहीं लगता तो इसको हटा दे रहा हूँ मैं यहाँ से, ग्रिड लाइन्स, काम खत्म। दूसरा चीज़, ये जो वैल्यूज़ है ये काफ़ी ज़्यादा हाई वैल्यूज़ है, है ना, मतलब 20 लाख कुछ है, 18 लाख कुछ है, तो ये आ, मतलब काफ़ी ज़्यादा स्पेस लिया और इसको किसी को अगर पढ़ना है तो वो जाके इसमें ज़ीरो गिनेगा कि कितनी वैल्यूज़ है, तो उसमें आ, मतलब थोड़ा सा डेटा को रीड करने में अच्छा नहीं माना जाएगा ये। तो इसके लिए क्या करूँगा, इस सभी वैल्यूज़ को मैं हटा दूंगा और उसको मिलियन से रिप्लेस कर दूंगा। तो उसके लिए एक फॉर्मूला होता है, तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे तो आप देखो राइट साइड में एक फॉर्मेट एक्सेस करके एक ऑप्शन आ गया, ठीक है। तो पहले मैं इसको बंद कर दे रहा हूँ, पिवट टेबल इसका काम हो गया। अब यहाँ पे अगर आप सबसे नीचे स्क्रॉल करके देखोगे तो यहाँ पे आपको नंबर्स मिलेगा, आप नंबर्स में जाइए और भी बाय डिफ़ॉल्ट जो फॉर्मेट कोड लिखा हुआ है वो जर्नल पे है, तो इसकी जगह मैं एक फार्मूला लिख दे रहा हूँ। तो इसको मैं पूरे को हटा रहा हूँ और फार्मूला लिख दिया मैंने। तो जो फार्मूला है वो है zero double comma inverted commas के अंदर कैपिटल एम है, ठीक है। तो इससे ये क्या करेगा, जितने भी लैक्स में वैल्यूज़ है ना, इनको मिलियंस में कन्वर्ट कर देगा। तो अभी देखो जैसे मैं ऐड करूँगा तो आप देखो यहाँ पे मिलियंस में आ गया, ठीक है। तो अभी दिक्कत क्या आ रहा है कि इसने वन से ऊपर जितना भी आ रहा है उन सबको राउंड अप करके टू मिलियन कर दिया है, तो वो मुझे ठीक नहीं लग रहा <laughs> क्योंकि वो समझ में नहीं आ रहा। तो इसलिए क्या करूँगा मैं यहाँ पे पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो कर दूंगा। तो अब ये टू के बाद जितना भी दो डेसिमल प्लेसेस तक आपको वैल्यूज़ दिखाएगा। तो अब आप देखो अभी थोड़ा सा ज़्यादा ठीक दिख रहा है, 1.45 से स्टार्ट हो रहा है मेरा जो स्केल है, और 1.5, 1.55 करके लास्ट में 2 मिलियन तक जा रहा है, ठीक है। तो ये काफ़ी ठीक लग रहा है, इसको करते हैं बंद। तो ये हमारा पहला चार्ट बन गया। अब मैं क्या करूँगा, एक नया टैब बनाता हूँ, उस चैट उस टैब का नाम मैं दे दे रहा हूँ रिपोर्ट, पूरा नाम देता हूँ वृंदा स्टोर रिपोर्ट 2022, ठीक है। ये एक मेरा टैब है, इसको मैं सबसे फर्स्ट में रख दे रहा हूँ और यहाँ पे लेके आके मैं ये वाला चार्ट को कॉपी कर दूंगा, सिंपल कॉपी कंट्रोल सी और यहाँ पे लाके पेस्ट।
ठीक है, इसको बाद में हम लोग फॉर्मेट कर लेंगे अपने स्पेस के हिसाब से। और यहाँ पे मैं इसका नाम दे दे रहा हूँ वृंदा स्टोर एनुअल रिपोर्ट 2022। ठीक है, तो इसको पहले तो मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ। ठीक है, आई थिंक इतना ठीक है। हाँ, इसको पूरे को यहाँ तक जा रहा हूँ, यहाँ तक जाके मर्ज एंड सेंटर, और उसके बाद इसका साइज़ इंक्रीज़ कर सकता हूँ मैं। ठीक है, तो मुझे ये ठीक लग रहा है 18। इसको बोल्ड किया और इसको मैं कोई फिल कर दे रहा हूँ किसी कलर से, तो आप कोई भी कलर ले सकते हो। तो मैं इसको ले लेता हूँ डार्क ऑरेंज और इसको वाइट। ठीक है, तो Vrinda, Vrinda store annual report 2022। तो ये आ गया मेरा पहला चार्ट नंबर 1। और इसके बॉर्डर के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे जा रहा हूँ, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको थिक बॉर्डर्स। ठीक है, इसको कर दूंगा तो चारों तरफ एक ब्लैक बॉर्डर बन जाएगा। और दूसरा चीज़, ये जो लाइंस दिख रही है ना आपको, यहाँ पे जो सेल्स दिख रहे हैं, ये मुझे ठीक नहीं लग रहा, तो इसके लिए क्या करूँगा, व्यू में जाऊँगा, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है आपको ग्रिड लाइंस का, आप इसको क्लिक कर दो तो ये लाइन सारी हट जाएंगी। अब ये पूरा आपको एक ब्लैक कैनवास मिल जाएगा, मतलब ब्लैंक कैनवास मिल जाएगा। ठीक है, और एक और चीज़ मैं करूँगा, जैसे इसका भी चार्ट का भी बैकग्राउंड वाइट है तो वो मुझे ठीक नहीं लग रहा, तो उसके लिए मैं यहाँ से जितना मुझे विजिबल है सेल्स, ठीक है, उन सभी सेल्स को यहाँ तक एक कलर दे दे रहा हूँ मैं। यहाँ फिल में जाओगे, फिल कलर में कोई भी कलर दे सकते हो आप, तो जैसे कि ये ठीक लग रहा है। ठीक है, तो ये कलर मैंने दे दिया बैकग्राउंड में। तो इस चार्ट की हेल्प से हम लोग दो बिजनेस प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहला, आप मंथ वाइज सेल्स देख सकते हो, है ना, और साथ ही साथ इसमें आप ऑर्डर्स को भी देख सकते हो, तो दोनों एक ही चार्ट में आ गया। दूसरा सेल उसने पूछा था कि हाईएस्ट कौन से हाईएस्ट सेल्स किस मंथ में हुआ है और सबसे ज़्यादा ऑर्डर भी किस मंथ में मिले। तो आप यहाँ से सिंपली देख सकते हो कि मार्च में मेरा सबसे ज़्यादा सेल हुआ और सबसे ज़्यादा ऑर्डर भी, क्योंकि ऑरेंज लाइन जो मेरी है वो भी सबसे हाई है यहाँ पे, है ना। तो यहाँ से एक चार्ट से मैं दो प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता हूँ। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट प्रॉब्लम पे कि मेन और वीमेन में सबसे ज़्यादा शॉपिंग कौन किया। ठीक है, तो वो भी काफ़ी ईजी प्रॉब्लम है। तो उसके लिए क्या करेंगे, हाँ उससे पहले मैं एक बात बता देता हूँ आपको कि फ्यूचर में अगर कोई भी डेटा चेंज होता है, तो जैसे यहाँ पे हम लोगों ने जो चार्ट बनाया, अगर मैं कोई भी डेटा चेंज करता हूँ तो यहाँ पे अगर मैं सिंपली जाके इसको क्लिक करूँगा और यहाँ पे जाऊँगा पिवट चेंज में, ये जो आपको पिवट चार्ट दिख रहा है इसमें जाके रिफ्रेश कर दूंगा। तो जैसे ही मैं रिफ्रेश, यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा आपको रिफ्रेश ऑल का, तो जैसे ही रिफ्रेश ऑल करूँगा, अगर डेटा में कोई चेंज होता है तो यहाँ पे भी वो अपने आप चेंज हो जाएगा, मतलब ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाएगा। आपको बार बार जाके चार्ट बनाने की जरूरत नहीं है। ये आपका फ़ायदा होता है पिवट चार्ट बनाने का। ठीक है, तो उसके लिए क्या करूँगा मैं, यहाँ पे फ्यूचर में हम लोग को याद रहे कि कौन सा टैब है, तो इसको मैं नाम दे दे रहा हूँ शीट को, आ, सेल्स वर्सेस ऑर्डर्स। ठीक है, <laughs> वरना जब बहुत सारे हम लोग, आ, जैसे पिवट टेबल बना देंगे तो पता नहीं लगेगा कि कौन सा शीट कौन सा है। नेक्स्ट अगेन हम लोग इंसर्ट पिवट करेंगे और फिर से एक नया शीट ओपन होगा। इस शीट को मैं नाम दे दे रहा हूँ मेन वर्सेस विमेन, जो कि ख़तरनाक नाम है। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, जेंडर उठा के यहाँ पे डालेंगे तो मेन वीमेन आ गया। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे कि किसका सबसे ज़्यादा सेल्स का वैल्यू, सेल्स का मतलब मुझे अमाउंट कॉलम चाहिए और इसको उठा के डाल दूंगा मैं वैल्यूज़ में, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे अमाउंट मिल जाएगा। आ, जैसा कि मैंने बोला था कि विमेन का शॉपिंग मेन से ज़्यादा होता है, वैसा ही है। आ, तो कंपनी को काफ़ी फ़ायदा हो रहा है। अभी यहाँ पे ग्रैंड टोटल मुझे हटाना है, तो इसके लिए मैं जाऊँगा ग्रैंड टोटल और यहाँ पे जाके उड़ा दूंगा इसको, ठीक है। तो ये आ गया मेरे पास वैल्यू। अब इसके लिए हम लोग अगेन पिवट इसमें जाएंगे, पिवट चार्ट में, यहाँ पे पिवट चार्ट उठा लेंगे और आपके पास मल्टीपल ऑप्शन है, आप कौन सा पिवट चार्ट लेना चाहोगे। तो आ, पाई चार्ट ज़्यादातर तब यूज़ करते हैं जब आपको कोई डेटा दिखाना हो जिसका एक आ, मतलब सारा सब कुछ मिला के एक 360 व्यू आ रहा हो। आ, जैसे कि आपके पास पांच कैटेगरी है, उन पांचों कैटेगरी का कितना शेयर है आ, सेल्स में या किसी भी चीज़ में। तो अगर पांचों कैटेगरी को आप एक साथ दिखा रहे हो तो आप पाई चार्ट प्रीफर करते हो। आप बार चार्ट भी बना सकते हो, बट पाई चार्ट में क्या होता है, आपको क्यूमुलेटिव दिख जाता है कि किसके पास कितना शेयर जा रहा है। और मुझे अभी वही देखना है कि मैन और वीमेन में किसके पास कितना शेयर है, तो मैं इसलिए पाई चार्ट को यूज़ करूँगा। ये पाई चार्ट ठीक ठाक है, काफ़ी सुंदर दिख रहा है। इसको लेके आया मैं अगेन, यहाँ पे जो सम लिखा है इस पर जाऊँगा, इस पर राइट क्लिक करूँगा और इसको हाइड कर दूँगा। और यहाँ पे टोटल लिखा है, इसको मैं कर दूँगा सेल्स मैन वर्सेस वीमेन। दूसरा चीज़, जैसे इसमें कुछ वैल्यूज़ लिख के नहीं आ रही, ये तो समझ में आ रहा है कि मेंस का सेल्स कम है वीमेंस का, बट वैल्यू समझ में नहीं आ रही और वैल्यूज़ के लिए किसी को होवर करना होगा तो वो मुझे ठीक नहीं लगता। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे राइट क्लिक करूँगा, यहाँ पे आपको डेटा लेबल्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं जाऊँगा, यहाँ पे डेटा लेबल्स हैं और डेटा लेबल्स में आप सेंटर में रख सकते हो, आप बाहर इनसाइड रख सकते हो, आप बाहर रख सकते हो। तो मैं इसको सेंटर में रख रहा हूँ क्योंकि उतनी कुछ खास वैल्यूज़ इसमें है नहीं। दूसरा ऑप्शन क्या आता है, आ, अगर मैं ऐसा चाहता हूँ कि यहाँ पे मुझे मैन और वीमेन भी लिख के आ जाए, तो उसके लिए मैं क्या करूँ, यहाँ पे एक ऑप्शन होता है डेटा कॉल आउट का, ठीक है। तो आप देख सकते हो डेटा कॉल आउट आ गया। दूसरा चीज़, इससे फ़ायदा क्या होगा, ये जो लेजेंड है ना, ये भी मुझे इसका यूज़ नहीं है तो इसको उड़ा दूंगा मैं। और ये जो मैन वीमेन वाला पार्ट है ना, इसको उठा लाऊंगा मैं अंदर डेटा कॉल आउट का। अभी थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा तो उसको हम लोग फॉर्मेट करते हैं। जो अंदर कॉल आउट है उसको सेलेक्ट किया गया फॉर्मेट में, शेप फिल है, शेप फिल को तो हटा दो अभी, पहले मैं करता हूँ नो आउटलाइन और दूसरा चीज़ शेप फिल को करता हूँ नो फिल, ठीक है। तो इससे होगा कि आपका ये जो जो भी आपको जो कॉल आउट आपको दिख रहा था ऑप्शन वो उड़ जाएगा। अभी काफ़ी छोटा दिख रहा है तो इसका मैं साइज़ पहले इंक्रीज़ कर देता हूँ, ग्यारह कर दे रहा हूँ, और इसका मैं कलर चेंज कर दे रहा हूँ, इसको कर दे रहा हूँ वाइट। तो ये अब आपको विजिबल होगा कि यहाँ पे क्या सीन चल रहा है, ठीक है। तो ये आपको परसेंटेज दिख गया। अब आपके पास अगेन दो ऑप्शन है, आप चाहो तो ये वैल्यूज़ दिखा सकते हो वहाँ पे, आप चाहे तो परसेंटेज दिखा सकते हो। आप वैल्यूज़ और परसेंटेज कैसे करोगे, आप इस पर डबल क्लिक करिए। अब यहाँ पे आप देखो राइट साइड में यहाँ पे परसेंटेज लिखा हुआ है, है ना। अगर मैं परसेंटेज की जगह वैल्यूज़ को क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ पे आप वैल्यूज़ दिखा रहा अमाउंट का, है ना, जो कि काफ़ी बड़ा नंबर है। तो अभी के लिए मुझे वैल्यूज़ नहीं चाहिए क्योंकि मुझे सिर्फ ये देखना है कि मैन और वीमेन में कौन ज़्यादा सेल करता है, आ, मतलब कौन ज़्यादा शॉपिंग करता है। तो ये ठीक है, थर्टी सिक्स परसेंट और सिक्सटी फाइव परसेंट वीमेन है, ठीक है। अब इसको मैं कर रहा हूँ कंट्रोल सी और उठा के जो हम लोग का पहला टैब है यहाँ पे ला के पेस्ट, सेम टू सेम जैसे पहले वाले केस में किया था। और इसको मैं थोड़ा सा भी छोटा कर ले रहा हूँ।
और ये अभी फोर्टीन है, इसको मैं ट्वेल्व कर दे रहा हूँ, अभी सुंदर लग रहा है, ठीक है। तो ये हमारा दूसरा चार्ट बन गया और साथ ही साथ हमारा ये एक प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गया कि मैन और वीमेन में किसने सबसे ज़्यादा शॉपिंग करी है। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट बिजनेस प्रॉब्लम पे, जो कि है ऑर्डर स्टेटस के ऊपर, ठीक है। तो वो भी काफ़ी ईजी है, सेम टू सेम इसी की तरह है। तो अगेन मैं चलूँगा अपने शीट नंबर वन पे, जो कि है मेरा वृंदा स्टोर का डेटा। अगेन यहाँ पे जाऊँगा इंसर्ट पिवट, यहाँ पे मैंने किया ओके, एक नया शीट ओपन हो गया और इस शीट का मैं पहले तो इसको थोड़ा छोटा कर दे रहा हूँ यार, इस शीट का नाम मैं दे दे रहा हूँ स्टेटस, ऑर्डर स्टेटस, ठीक है। और ऑर्डर स्टेटस में क्या होगा, इसको आप उड़ा दो फॉर्मेट वाले को। ऑर्डर स्टेटस में सबसे पहले मुझे चाहिए स्टेटस, तो उसको उठा के यहाँ ले आए। तो स्टेटस में पास चार वैल्यूज़ हैं, कैंसिल्ड, डिलीवर्ड, रिफंड और रिटर्न। उसके बाद मुझे देखना है कि ऑर्डर क्या है, तो इसमें ऑर्डर आईडी, इसमें सिर्फ काउंट चाहिए कि कितने ऑर्डर रिटर्न हुए, क्या सीन है। अगेन मैं जाऊँगा डिज़ाइन में, सब टोटल ग्रैंड टोटल नहीं चाहिए, इसको कर दे रहा हूँ ऑफ। ये सारा वैल्यूज़ आ गया। अब यहाँ पे मेरे पास डिफरेंट ऑप्शन आता है कि उन्होंने बोला था कि इन चारों को कंपेयर करना है मुझे कि क्या क्या डिफरेंट ऑर्डर स्टेटस है। तो ये वैल्यूज़ की ज़रूरत नहीं है मुझे, इनका मैं शेयर दिखा सकता हूँ। तो उसके लिए क्या करूँगा, अगेन मैं जाऊँगा पिवट टेबल में, यहाँ पे जाऊँगा चार्ट में, पिवट चार्ट लेके आया और इसको मैं रिप्रेजेंट करूँगा पाई चार्ट से, जो कि मुझे सिंपल लगता है, और इसको ओके। अगेन ये नहीं चाहिए, यहाँ पे आप क्लिक करिए, इसको हाइड करिए, ये डिफरेंट ऑप्शंस हैं, इसको मैं उड़ा दे रहा हूँ। जैसे सेम टू सेम हमने लास्ट चार्ट में किया था जेंडर वाले में, सेम के सेम सारे के सारे फॉर्मेट इसमें भी अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो इसको मैं जल्दी से कर दे रहा हूँ। और हाँ, इसमें मुझे क्या प्रॉब्लम आ रहा है कि जो तीन वैल्यूज़ हैं ये ऊपर आ रहा है, तो ये चार्ट का टाइटल उसके साथ में मतलब थोड़ा सा यहाँ पे क्लटर्ड वैल्यूज़ हो रही हैं। तो उसके लिए क्या करूँगा, मैं इस पर क्लिक करूँगा, यहाँ पे आप डबल क्लिक करिए इस चार्ट पे, इसको उड़ा दीजिए। अब यहाँ पे आप देखो आपको ऑप्शन मिल रहा है एंगल ऑफ फर्स्ट स्लाइस का, है ना। इसको अगर मैं चेंज करता हूँ तो आप देखो ये क्या होगा, यहाँ पे ये वैल्यूज़ चेंज हो रही हैं, ठीक है। तो इसको मैं थोड़ा सा यहाँ पे ही रख रहा हूँ, ठीक है, ये मुझे ठीक लग रहा है। और दूसरा चीज़ जो डिलीवर्ड है इसको उठा के मैं इसमें डाल दे रहा हूँ, ठीक है। इससे थोड़ा सा मेरे पास चार्ट में स्पेस बचेगा एक्स्ट्रा। इसको उठा के ऐसे किया और इसको थोड़ा सा शॉर्ट कर दे रहा हूँ। और इसको अच्छा दिखने के लिए क्या कर रहा हूँ मैं, ये जो स्लाइसेस है ना इसको मैं थोड़ा सा बाहर निकाल दे रहा हूँ, ठीक है। तो वो आप अपने हिसाब से देख सकते हो, जैसे इसको मैंने निकाल दिया, फिर थोड़ा सा इसको निकाल दिया और लास्ट में इसको भी निकाल दिया, ठीक है। तो वो आप अपने हिसाब से, कुछ ज़्यादा ही हो गया <laughs> तो आप इसको अपने हिसाब से देख सकते हो, आ, थोड़ा सा अच्छा लगता है और साथ ही साथ डेटा को रीड करने में भी थोड़ा ईजी हो जाता है। इसको भी सेम टू सेम कॉपी किया, अपना इस पर आए और यहाँ पे ला के पेस्ट, ठीक है। साइज़ इसको हम लोग देख सकते हैं अपने हिसाब से। तो ये हो गया हमारा ऑर्डर स्टेटस। नेक्स्ट जो आता है कि हमारे टॉप टेन स्टेट्स कौन से हैं जो कि हमारे टोटल सेल्स में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, ठीक है। और ये जो टॉप टेन स्टेट्स होंगे आपको डायनेमिक चाहिए होंगे, ऐसा इसलिए क्योंकि जनवरी मंथ में टॉप टेन कुछ और हो सकता है, फेब मंथ में कुछ और हो सकता है। अगर जनवरी और फेब को मैं एक साथ लेता हूँ तब भी ये टॉप टेन स्टेट्स कुछ और हो सकते हैं, है ना। तो इसके लिए अगेन हम लोग पिवट चार्ट का यूज़ करेंगे और फिर उसको भी हम लोग बना के देखते हैं, है ना। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, दोबारा अपने डेटा पे जाएंगे, यहाँ पे सिंपली अगेन इंसर्ट, ठीक है, और मुझे चाहिए स्टेट्स, तो वो मुझे मिलेगा स्टेट कॉलम में, इसको उठा के यहाँ पे डाला। मुझे टोटल अमाउंट चाहिए तो मैं सेल्स के वैल्यू के लिए अमाउंट यहाँ पे डाल दे रहा हूँ। डेटा को सॉर्ट कर दे रहा हूँ लार्जेस्ट टू शॉर्टेस्ट। अब मुझे सिर्फ टॉप फाइव या टॉप टेन स्टेट चाहिए। मेरे ख्याल से क्वेश्चन में टॉप टेन थे, बट हम लोग टॉप फाइव के लिए काम करते हैं। तो उसके लिए क्या करना होगा आपको, इस पिवट टेबल में जो फिल्टर करना है आपको, तो मुझे स्टेट्स को फिल्टर करना है। तो यहाँ पे मैं राइट क्लिक करूँगा, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है फिल्टर का, यहाँ पे टॉप टेन, आप टॉप टेन ले लीजिए। अब आप चाहो तो आप टॉप टेन रख सकते हो, यहाँ पे ऑप्शन है, आप चाहो तो उसको कम कर सकते हो। तो मैं इसको पाँच ले ले रहा हूँ, ठीक है। तो ये आ गया टॉप फाइव, आप कर दो ओके। तो आप देखो यहाँ पे टॉप फाइव स्टेट्स मिल रहे हैं आपको। सबसे पहला हो गया महाराष्ट्र, कर्नाटका, नंबर थर्ड पे है उत्तर प्रदेश, थर्ड है तेलंगाना और लास्ट में आता है तमिलनाडु। तो ये टॉप फाइव स्टेट्स हैं जो सबसे ज़्यादा सेल्स पूरे साल के अंदर इन लोगों ने पाँच स्टेट से सबसे ज़्यादा सेल्स आई हैं, ठीक है। तो ये वैल्यूज़ हो गई। अगेन मैं इसमें जाऊँगा डिज़ाइन में और मुझे ग्रैंड टोटल नहीं चाहिए, इसको उड़ा दे रहा हूँ। नेक्स्ट हम लोग क्या करेंगे, पिवट चार्ट चाहिए, तो मैं जाऊँगा यहाँ पे पिवट चार्ट के लिए ओके। अब डिफरेंट टाइप के आप पिवट चार्ट ले सकते हो, चाहो तो ये नॉर्मल आप ये जो कॉलम बार है वो ले सकते हो, बट मैं चाहता हूँ कि मुझे हॉरिजॉन्टली बार मिले, ठीक है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे आ रहा हूँ और इसको ओके कर रहा हूँ। तो ये मिल गया, इसको मैं हटा दे रहा हूँ, हाइड और लेजेंड चाचा नहीं चाहिए, ठीक है। हाँ, ग्रिड लाइन भी नहीं चाहिए तो ग्रिड लाइन्स को भी मैं हटा दे रहा हूँ। तो ये आ गया सुंदर चार्ट। चार्ट का नाम दे दे रहे हैं, तो चार्ट का नाम आप कुछ भी दे सकते हो। तो जैसे कि मैं इसको बोलता हूँ सेल्स टॉप फाइव स्टेट्स, ठीक है। तो ये हो गया मेरे चार्ट का नाम। और पिवट चार्ट को मैं पिवट टेबल को बंद कर दे रहा हूँ। यहाँ पे मुझे चाहिए वैल्यूज़, तो मैं डेटा लेबल्स लेके आ जा रहा हूँ। तो ये वैल्यूज़ भी आ गई। अगेन इसमें सेम प्रॉब्लम आ रही है जो फर्स्ट वाले चार्ट में हम लोगों को आया था कि इसमें वैल्यूज़ आप देखो बहुत हाई वैल्यूज़ हैं, है ना। तो इसके लिए यहाँ पे मैं जाऊँगा अगेन एक्सेस ऑप्शन में, ये डिफरेंट ऑप्शंस होते हैं, तो यहाँ पे ये इसको एक्सेस ऑप्शन बोलते हैं। इसमें नंबर्स में आप आओगे और यहाँ पे आप कोड पेस्ट कर दोगे, ठीक है। तो जो कोड है वो ज़ीरो पॉइंट है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो और उसके बाद मिलियंस में, ठीक है। इसको कर दो ऐड, तो ये आ गया, ये ठीक लग रहा है। सेम इसको भी मैं कर दे रहा हूँ जो डेटा लेबल्स हैं, बट यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रख रहा हूँ मैं कि ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो कर रहा हूँ, पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो, क्योंकि यहाँ पे अगर मैं आप देखो इसको राउंड ऑफ करूँगा तो ये सिक्स सेवन तो इसको भी सेवन ले लेगा, और यहाँ पे वन पॉइंट सेवन वन है तो इसको भी सेवन ले लेगा, तो वो समझ में नहीं आएगा। अभी डेटा काफ़ी क्लियर रहेगा, ठीक है। वन पॉइंट सिक्स एट है, one point six seven, one point seven one है, इस तरह का करके डेटा है, ठीक है, मेक सेंस। इसके अलावा अगर आपको कोई फॉर्मेट करना हो, जैसे मान लीजिए आपको बार का कलर चेंज करना है, तो आप उस बार को क्लिक करिए और यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा आपको शेप फिल का, ठीक है। तो वैसे आप कर सकते हो, वो आपके ऊपर है। एक और सिंपल तरीका आता है, आप डिज़ाइन में जाइए, ठीक है, यहाँ पे चेंज कर सकते हो आप, काफ़ी सारे डिफरेंट कलर्स हैं, वो सब आप चेंज कर सकते हो, सिंपल, ठीक है। अभी के लिए मैं कर रहा हूँ उसको कॉपी और इसको उठा के मैं पेस्ट कर दे रहा हूँ यहाँ पे।
ठीक है, इसको ले आया, काफ़ी बड़ा हो गया यार ये। ठीक है, तो ये आ गया मेरे पास टॉप फाइव स्टेट्स का सेल्स का डेटा। नेक्स्ट हम लोग को चाहिए एज और जेंडर का data along with the orders, किसने कितना ज़्यादा ऑर्डर किया हुआ है। ठीक है, तो उसके लिए पहले तो उसको मैं कर रहा हूँ बंद, दोबारा रॉ डेटा पे जाएंगे, यहाँ पे बोलूँगा इंसर्ट पिवट टेबल, ओके, और इस शीट का मैं नाम दे दे रहा हूँ एज एंड जेंडर। ठीक है, आप कुछ भी नाम दे सकते हो। अब इसमें एज ग्रुप उठाऊंगा मैं, अगर एज उठाऊंगा तो देखो क्या दिक्कत होगा, इस तरह से एज मिल जाएगी, है ना, तो ये कोई सेंस नहीं बनाता यार, इसको हम लोग कैसे मतलब एग्रीगेट कैसे करेंगे, तो इसको हटा दे रहा हूँ मैं। वापस जाइए आप, एज ग्रुप को लेके आ रहा हूँ। तो यहाँ पे तीन एज ग्रुप हम लोगों ने बनाए थे, टीनेजर, सीनियर और अडल्ट का। ठीक है, और दूसरा मुझे चाहिए जेंडर, तो जेंडर को उठा के मैं डाल रहा हूँ कॉलम में, तो उससे होगा कि आप देखो यहाँ पे मैन वीमेन मिल गया और एज मिल गया, मगर मतलब इसका ये हुआ अडल्ट के अंदर कितने मैन है कितने वीमेन है, सीनियर में कितने मैन है कितने वीमेन है। ठीक है, अब एक लास्ट चीज़ चाहिए इन दोनों को जोड़ने के लिए जो कि न्यूमेरिक वैल्यू है, वो है ऑर्डर आईडी। तो ये मुझे वैल्यू मिल जाएगी। अगेन मैं यहाँ पे जाऊँगा और इसको कर दूंगा ग्रैंड टोटल को ऑफ, अभी सुंदर दिख रहा है। एक और चीज़, ये वैल्यूज़ मुझे नहीं चाहिए, मुझे चाहिए कि इनके बीच में क्या रिलेशनशिप है। तो मैं यहाँ पे राइट क्लिक करूँगा डेटा के ऊपर और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा show values as percent of grand total, आप इसको ओके कर दो, तो अब आप देखो आपको ऐसा दिखाएगा। तो इससे क्या होगा, आपको अगर आप इसका टोटल करोगे ना इन सभी का, तो ये आपको हंड्रेड परसेंट दे देगा। ठीक है, बाकी आपको सभी का एक परसेंट बता रहा है कि मेन अडल्ट के अंदर फिफ्टीन परसेंट है जिन्होंने सेल्स ऑर्डर किए हैं, विमेन में मेन जो है वो फाइव परसेंट है, और सॉरी सीनियर में जो मेन है वो फाइव परसेंट है, टीनेजर में जो मेन है वो नाइन परसेंट है। सबसे ज़्यादा सेल्स आ रहा है वो विमेन कर रही हैं अडल्ट कैटेगरी की। इसका मतलब जो सबसे ज़्यादा जिन्होंने शॉपिंग किया है वो है अडल्ट कैटेगरी विमेन, है ना, उन्होंने thirty four around thirty five percent shopping अकेले किया है, जो कि काफ़ी बड़ा एक नंबर है। ठीक है, तो अब क्या करेंगे हम लोग, इसको अगेन इस पूरे डेटा को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे जाएंगे पिवट में और पिवट चार्ट उठाएंगे। अब यहाँ पे आपके पास डिफरेंट चार्ट्स हैं, तो मुझे ये काफ़ी ठीक लग रहा है कि आपको ऐसे अडल्ट मिलेगा, मेन वीमेन मिल जाएगा, सीनियर के अंदर मेन वीमेन, तो सिंपल है। ठीक है, कॉलम चार्ट इसको उठा रहा हूँ, ये आ गया। ठीक है, इसको उठा के डालते हैं हम लोग यहाँ पे। ठीक है, तो ये हो गया हमारा ऑर्डर्स जिसमें हम लोगों ने कंपेयर किया एज वर्सेस जेंडर को। नेक्स्ट जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है वो है कि आ, किस चैनल ने सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया है सेल्स में, ठीक है, या ऑर्डर्स के अंदर। तो वो भी काफ़ी ईजी है। अगेन हम लोग चलेंगे रॉ डेटा में, वृंदा स्टोर, यहाँ पे जाएंगे इंसर्ट, एक लास्ट बार कर रहे हैं पिवट टेबल, और यहाँ से उठाया, इसको मैं दे दे रहा हूँ चैनल्स। ठीक है, चैनल्स का डेटा है, यहाँ पे आप देखो एक कॉलम होगा चैनल्स, टाटा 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 चैनल आ गया, और मुझे चाहिए ऑर्डर्स। ठीक है, तो मैं ऑर्डर आईडी उठा के यहाँ पर डाल दे रहा हूँ, सिंपल है ये। अगेन मुझे इसमें कुछ भी ग्रैंड टोटल नहीं चाहिए तो उसको हटा रहा हूँ, और दूसरा चाहिए वैल्यूज़ नहीं चाहिए मुझे, मुझे चाहिए कि आ, मतलब एक तरह का कंपैरिजन चाहिए उनमें। तो यहाँ पे राइट क्लिक करूँगा, यहाँ पे आपको वैल्यू मिलता है शो एज ग्रैंड टोटल। ठीक है, तो ये मुझे परसेंटेज दे देगा।
एक और चीज़, ये मुझे टू डिजिट में नहीं चाहिए यार, सिंगल डिजिट में चाहिए। तो यहाँ पे आप जाओ, यहाँ से उल्टा, तो ये हट गया। अब चलते हैं चार्ट में, पिवट चार्ट को उठाते हैं और इसके लिए अगेन मैं पाई ले रहा हूँ क्योंकि मैंने आपको बताया था पूरा का पूरा अगर कैटेगोरिकल सारा डेटा आप दिखा रहे हो तो आप पाई चार्ट ले सकते हो। तो ये पाई चार्ट लिया, इसको किया ओके, काफ़ी रंग बिरंगा चार्ट आया। अब इसको आप करो कॉपी, उठा के लाओ आप यहाँ पे और यहाँ पे कर दो पेस्ट, ठीक है, इसका ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे आप जो बेसिक फॉर्मेटिंग है वो आप देख सकते हो, जैसे चार्ट का साइज़ हो गया है ना, इसका साइज़ हो गया, आप कम ज़्यादा कर सकते हो। तो ये हमारा एक तरह का बेसिक चार्ट बन चुका है, ठीक है, जहाँ पे मैं सारे के सारे चार्ट्स लेके आ गया हूँ। अब एक लास्ट काम बचता है मेरा, वो है कि इन सभी चार्ट्स को एक साथ स्लाइसर्स की हेल्प से जोड़ना, ठीक है। तो स्लाइसर में क्या होगा, जैसे ही मैं कोई भी वैल्यू सेलेक्ट करूँगा तो ये सारे चार्ट्स की वैल्यूज़ जो हैं वो चेंज होंगी। स्लाइसर के लिए क्या करोगे आप, किसी भी एक चार्ट पर क्लिक करो, ठीक है, यहाँ पे कर रहा हूँ मैं। एक चीज़ का ध्यान रखना, ये स्लाइसर यहाँ तभी आएगा जब ये आपकी पिवट चार्ट हो। अगर नॉर्मल चार्ट होंगे तो स्लाइसर का ऑप्शन नहीं मिलेगा, तो उसके लिए आपको पिवट टेबल चाहिए होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जा रहा हूँ, यहाँ पे जैसे जाऊँगा पिवट में, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है आपको इंसर्ट स्लाइसर, ठीक है। अब इस पर आइए, अब यहाँ पे आपको किस चीज़ का स्लाइसर चाहिए, मतलब कौन से फिल्टर चाहिए आपको, डिफरेंट आप सेलेक्ट कर सकते हो ना। तो मुझे चाहिए था एक मंथ का, तो मैं मंथ ले ले रहा हूँ। इसके अलावा मैं ले लेता हूँ चैनल का, और एक और मैं ले ले रहा हूँ कैटेगरी, ठीक है। इसको आप कर दो ओके। तो आप देखो यहाँ पे तीन स्लाइसर्स आ गए आपके पास, ठीक है, ये आ गया। अब इसमें आपको करना क्या होगा कि आप इन पर राइट क्लिक करो और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है रिपोर्ट कनेक्शंस का। तो अभी सिर्फ और सिर्फ ये एक एक पिवट टेबल से कनेक्टेड है जो कि है सेल्स एंड ऑर्डर्स। मैं चाहता हूँ ये सभी के साथ कनेक्टेड हो, तो जितने भी डिफरेंट हम लोगों ने शीट्स बनाई थी ना पिवट टेबल्स, उन सभी को मैं सेलेक्ट कर ले रहा हूँ और इसको ओके क्लिक कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो ये जो डेटा है मेरा ये सब के साथ अब सिंक हो जाएगा। तो ये आ गया मंथ का डेटा। तो ऐसे ही अभी मैं बाकी सभी को भी कर सकता हूँ। तो अगर इस पर भी राइट क्लिक करूँगा, यहाँ पे भी है रिपोर्ट कनेक्शन, ठीक है, और इसमें भी सबको मैं करूँगा यस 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 यस। यार ये एक शीट एट है, अच्छा एक बार चेक कर लेता हूँ शीट एट है क्या। अरे यार ये तो स्टेट्स का है, तो इसको तो नाम देने भूल गए हम लोग। S T A T E S states हो गया, और यहाँ पे मुझे उसको भी ऐड करना होगा। तो अगेन मैं जाऊँगा रिपोर्ट कनेक्शन में और सबसे लास्ट में स्टेट्स है उसको भी ऐड कर लिया। सेम चीज़ मुझे यहाँ पे भी करना होगा, रिपोर्ट कनेक्शन सबसे लास्ट में स्टेट और से ओके। तो ये हो गया मेरा स्लाइसर नंबर टू। और एक स्लाइसर और उठा लेते हैं कैटेगरी का। तो इसको यहाँ पे अगेन जाएंगे हम लोग रिपोर्ट कनेक्शन और सभी में इसको हाँ कर दो आप। अगर आप इसको ओके नहीं करोगे ना तो सिर्फ जिस चार्ट से आपने, जैसे सिर्फ ये वाला चार्ट चेंज होगा ऑर्डर्स एंड सेल्स, क्योंकि इसी से हम लोगों ने स्लाइसर को बनाया था, बाकी चेंज नहीं होंगे। तो ये आपको सबको लिंक तो करना ही पड़ेगा। तो ये आ गया मेरे पास कैटेगरी का डेटा।
अब आप देखो इसमें से कोई भी अगर आप फिल्टर लगाओगे, जैसे मैं लगाता हूँ कि अमेज़न से कितना सेल्स हुआ है, अब आप देखो सारी वैल्यूज़ चेंज हो रही हैं, ठीक है। यहाँ पे सारा अमेज़न का आ रहा है, बाकी सारे चैनल्स का डेटा चला गया है। अगर आप फ्लिपकार्ट करते हो तो देखो आप ये सारी वैल्यूज़ चेंज हो रही हैं, टॉप फाइव स्टेट्स चेंज होंगे, ये सारा डेटा चेंज होगा। ऐसे ही अगर मैं यहाँ पे कुछ सेलेक्ट करता हूँ, जैसे मान लीजिए बॉटम सेलेक्ट करता हूँ, तो आप देखो सारी वैल्यूज़ चेंज हो रही हैं। यहाँ पे मैं टॉप सेलेक्ट करता हूँ तो आप देखो सारी वैल्यूज़ चेंज हो रही हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप कर सकते हो। और अगर आपको सारे फिल्टर हटाने तो यहाँ पे एक रेड क्रॉस आता है, क्लियर फिल्टर, आप इसको कर दीजिए, सारे फिल्टर हट जाएंगे। ऐसे ही अगर आप किसी मंथ का डेटा देखना चाहो, जैसे सिर्फ जनवरी का देखना चाहता हूँ, तो सिर्फ जैन का डेटा आपको देगा, बाकी सारी वैल्यूज़ हट जाएंगी, ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि आपको सिर्फ अभी जैन का डेटा दिखा रहा है, ठीक है। ऐसे ही आप फैब का देख सकते हो, तो फैब मंथ में क्या सीन चल रहा है, कौन से टॉप फाइव स्टेट्स हैं वो होगा, मार्च में कौन से टॉप फाइव स्टेट्स हैं तो वो आप देख सकते हो, ठीक है। तो इस तरह के ऐसे आप ये dashboard बना सकते हो। तो ये जो चार्ट्स हैं इनको आप थोड़ा सा और फॉर्मेट कर सकते हो अपने यूज़ केस के हिसाब से, जैसे कि साइज़ हो गया, कलर हो गया, वो सब आप चेंज कर सकते हो। तो ये जो डिफरेंट हम लोग ने चार्ट्स बनाए, इसका मेन यूज़ क्या था कि इसकी हेल्प से हम लोग को इनका जो वृंदा स्टोर है इसका डेटा हम लोग को एनालाइज करना था और उनको कुछ इंसाइट शेयर करने थे, है ना। एक रिपोर्ट तो हम लोगों ने बना दिया, तो इससे इंसाइट्स निकल के क्या आता है, तो आप एक चीज़ देख सकते हो कि सबसे ज़्यादा सेल्स मार्च में होती है, नंबर वन साइट आता है। यहाँ मैन और वीमेन में देखते हैं तो दूसरा इंसाइट आता है कि वीमेन ने सबसे ज़्यादा सेल्स किया है। अगर आप ऑर्डर स्टेटस की बात करते हो, सबसे ज़्यादा मोस्ट ऑफ द जो आइटम्स हैं वो डिलीवर्ड हुए हैं, तो ठीक है, ये सेल्स ठीक चल रहा है। टॉप फाइव स्टेट्स में अगर आप देखते हो तो महाराष्ट्र, महाराष्ट्र, कर्नाटका, यूपी, तेलंगाना और तमिलनाडु, ये टॉप फाइव स्टेट्स है मेरे पास। ऑर्डर अगर जेंडर की बात करते हो तो आप देखो सबसे ज़्यादा सेल्स जो हो रहा है वो अडल्ट और ये ऑरेंज कलर मतलब वीमेन में हो रहा है, है ना। तो ये सबसे अच्छे प्राइम कस्टमर है मेरे पास। अगर चैनल्स की बात करता हूँ तो सबसे ज़्यादा थर्टी फाइव परसेंट सेल्स मेरा सिर्फ और सिर्फ अमेजॉन से हो रहा है, ठीक है। सेकंड मेरे ख्याल से फ्लिपकार्ट होगा और थर्ड मिंत्रा है, ठीक है। तो ये ये चीज़ें आप देख सकते हो। तो इससे क्या पता लगता है कि अगर मुझे कोई नेक्स्ट स्टेप दिखाना तो ये तो इंसाइट्स हो गया, अगर मैं क्लाइंट को नेक्स्ट स्टेप दूंगा तो वो क्या दूंगा, तो आप अभी स्क्रीन पे देख सकते हो। तो क्लाइंट के साथ वो जो रिपोर्ट मैंने बनाया उसके साथ ही साथ मुझे ये भी शेयर करना होगा, जिसको मैं सैंपल इंसाइट्स यहाँ पे लिख रहा हूँ, मतलब इंसाइट्स भी शेयर करना होगा ताकि क्लाइंट्स को वो रिपोर्ट पढ़ने में थोड़ा सा आसानी हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो कि मैंने अभी आपको चार्ट्स देख के बताया, सेम चीज़ मैंने यहाँ पे लिखा है विमेन और मैन के बारे में, आ, कौन से मेरे टॉप थ्री स्टेट्स हैं वो लिखा है मैंने, एज ग्रुप कौन सा है वो मैंने लिखा है, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट और मिंत्रा जो मेरे चैनल है सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं सेल्स में, जो कि एट्टी परसेंट कॉन्ट्रीब्यूशन है, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा सेल्स का। तो जो फाइनल कंक्लूजन अगर मैं एक लाइन का दूं तो आप देख सकते हो यहाँ पे final conclusion to improve Vrinda store sales. तो उनका मेन ऑब्जेक्ट ये भी था कि उनका हम लोग सेल्स में ग्रोथ के लिए हेल्प कर सकें। तो इसके लिए मैंने सिंपल एक चीज़ लिखा है, टारगेट वीमेन कस्टमर्स जिनका एज हो थर्टी से लेकर फोर्टी नाइन ईयर्स का और जो कि महाराष्ट्र, कर्नाटका और यूपी में रह रही हों, उनको आप एड्स या कूपन्स या ऑफर्स दे सकते हो। कौन से प्लेटफॉर्म्स पे, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट और मिंत्रा पे। तो ये आपको हेल्प करेगा आपका सेल्स बढ़ाने में। तो इस तरह से हम लोग इनसाइट शेयर करते हैं क्लाइंट के साथ, और ये वीकली लेवल पे हो सकता है या मंथली या क्वार्टरली या एनुअल लेवल पे हो सकता है, तो वो डिपेंड करता है। तो आई होप आपको एक आइडिया मिल गया हो कि किस तरीके से हम लोग एंड टू एंड project पे काम करते हैं। मतलब data cleaning हो गया आपका, उसके बाद डेटा processing हो गया, उसके बाद हम लोग डिफरेंट analysis करते हैं। तो इसमें हम लोगों ने पिवट टेबल और चार्ट्स का यूज़ किया था। लास्ट में हम लोग इंसाइट्स और नेक्स्ट स्टेप्स कैसे शेयर करते हैं। तो आई होप आपको कुछ सीखने को मिला। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।